जहिन, आप सभी को सिख्षक दिवस की धेर सारी सुब कामना हैं, आज के दिन हम भी अपने सारे सिख्षकों को नमन करते हैं, जिन्होंने हमें पढ़ा लिखा कर इस काबिल बनाया, कि आज हम यहां तक हैं, बहुत सारे सिख्षक हमारे बीच हैं, और हमारे बहुत सारे सिख् शिक्षक की जरूरत पड़ती है, देखिए समय और समझदारी दोनों बड़े अलग अलग चीज है, दोनों एक साथ नहीं होते हैं, जब समय रहता है तो समझदारी नहीं रहती है, जब समझदारी आती है तो समय निकल जाता है, शिक्षक यही काम करता है कि समय रहते हैं आप कितना किया माइन यह रखता है कि आप कितना कर सकते थे जब लंका में पूल बनाए जा रहा था पत्थरों को जोड़ जोड़ कर सीता मा को लाने के लिए तो बंदर उपके साथ देखो तुम इतना विसाल पत्थर उठा रहे हो तो तुम्हारा सरीर भी विसाल है। ये गिलहरी इतना बड़ा पत्थर उठा रहे हैं जितना इसकी छंता है। तो आप अगर काम्याब होना चाहते हैं तो आप ये मत सुचिए कि आप हमने आज 8 गंटे पढ़ लिए या 8 गं जिमेदारी ऐसी चीज होती है जो रातों की नीन च्रिण लेती है। रात में जगने वाला हर लड़का आसिक नहीं होता। पैसा और समय में ताल मेल बीठाना बहुत जरूरी होता है। पैसा कहता है कि तू कुछ करेगा तो हम आएंगे। जबकि लोग गलती करते हैं लोग जबन में बहुत कुछ है बहुत कुछ लेकिन पैसा सब कुछ नहीं है इंसानियत मायने रखने चाहिए। समय के साथ अब कभी खेलवाड मत किजेगा। दुख की बात ये है कि समय बहुत कम है। लेकिन सुख की बात ये है कि अभी भी समय है। लेकिन समय के पास इतना समय नहीं है कि आपको दुबारा समय देगा, वक्त नहीं लगाईए आपको यह निर्धारित करने में कि क्या करना है, वरना वक्त निर्धारित कर देगा आपका क्या करना है, हम सब की सबसे पहली जो सिक्षक होती है, वो मा होती है, इसलिए मा का सिक्षित रहना बहुत जोरूरी अगर कोई सिक्षित मा है, तो हो कभी भी अपने बच्चे को सिक्षा से दूर नहीं करेगी. मेरा ये हर्गी स कहना नहीं है, कि जिसकी मा असिक्षित है उसका बेटा पढ़ा लिखाने होगा. मेरी मा आज भी अन पढ़ है, आज भी उससे एक रोटी मांगते हैं तो वो दो रोटी दे देती है दुनिया की सबसे अच्छा अलार्म जो हता है वो मा होती है आप कहिएगा सुबह साथ बजे उठाने के लिए वो आपको छे बजे ही उठा देगी और कहीगी बेटा आठ बजगी आपको इस दुनिया में आपको सबसे बहतरीन धंग से जानती है कोई तो आपकी मा वो और दुनिया से आपको नौ महीने पहले से जान रही होती है कहा जाता है कि मेरे नसीब में एक भी गम न होता अगर मेरी तकदीर लिखने का हक मेरी मा को मिला होता है मा बचपन से पाल के बड़ी होती है यही नहीं चटका बड़ा होके क्या बोलेगा माई वाइफ माई लाइफ गजब बबबा गजब एतना उमर पे छोड़ी रहती माई नहीं तो कुटा नोच के खा गया रहता है माई वाइफ माई लाइफ कभी भी माबाप से आप उचे आवाज में बात नहीं किरेगा इस दुनिया में बाप से रईस इंसान मैंने नहीं दिखा लेकिन इन दोनों को कहते हैं कि आप अपने बच्चे को जीजान से प्यार कीजिए उसे सोने का नेवाला खिलाइए लेकिन उस पर नजर रखिए दुस्मन की तरह क्या कर रहा है वरना एक दिन बिगड़ जाएगा माबाप भी लड़कियों को भेजते हैं होस्टल में भेजने पढ़ने के लिए होस्टल जाती है बवनी पढ़ने के लिए हाथ में घड़ी नहीं और उधर से जब आती है पिता को भी हम यह कहना चाहते है कि आपके दिये पैसे से ही आपका लड़का बिगड़ता है अगर उसे जरूरत आठ हजार की है आप उसे पंदरह हजार देंगे तो जैनमीन है एक दिन वह आपका नाम खराब करेगा पैसा ही इंसान को जादे बिगड़ता है उसको मेरे लिए सही है और क्या गलत है भातिकवादी इस समाज में भाई-भाई में तकरार बढ़ते जा रहा है यह सबसे गलत है रावण जैसा सक्तिसाली वेक्ति हार गया क्योंकि उसके पास उसका भाई नहीं था राम जी ने रावण जैसे विसाल लंका के स्वामी को धस्त कर करना पड़ेगा बड़े भाई का कहीं पे भी घर में कहीं पे भी पैसे लगेंगे तो जादे लगेंगे मैनत जादे लगेगा सब कुछ आपको जादे करना पड़ेगा यह दुनिया का दस्तूर है और चोटा भाई है उसे कभी भी बड़ का सुनना ही पड़ेगा और आप आपको सुनना चाहिए, आपको भी एक बात चीज में एक लिमिट रहना चाहिए, बड़े को भी ये लिमिट रखना चाहिए, कि हमें अपने छोटे भाई बहन को कितने लेबल तक डाटना है, लेबल से जादे नहीं डाटना चाहिए, और छोटे भाईयों और छोटे बहनों क को भी याद रखना चाहिए कि हम अपनी जुबान का इतना गलत इस्तमाल न करें कि बड़े भाई या माबाप को बुरा लगे वो भले आपको कितना डाटे लेकिन आप अपने आपके लेबल बना के रखिए कि ये इतना लेबल के आगे नहीं जाएंगे हम कुछ लोग भाई बड़े भाई माबाप का जवाब दे देते काते ये करो काते नहीं करेंगे क्या करेंगे हद है बाई साप कोई कुछ नहीं करने वाला इस दुनिया में मर भी जाओगे तो कुण पुछता है एक तारा तूट जाने से आसमान सूना नहीं होता लेकिन संसकार विहीन व्यक्ति जानवर की तरह होता है हम बेहनों को भी कहना चाहेंगे आप लोग के अंदर सिक्षा बहुत जरूरी है आप कम खाईए लेकिन माबाप से कहिए कि हम पढ़ेंगे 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 सिक्षा बहुत जरूरी है सिक्षा बीना हर चीज अदूरा है और आप जितनी भी लड़कियां हैं, उस सबसे कहते हैं, अपने अंदर थोड़ा बहुत कुछ सुधार लाइए, अपने आपको कभी दूसरे से कम परीजन मत कीजिए, कि उसके पास क्या है, हमारे पास क्या है, और एक चीज, लड़कियों में जो सबसे खराब चीज होता है, आप किसी, कोई लड़की गुसा है या नहीं है, यह चेक करना है तो आप उससे बस एक इलास पानी मांग दिजिए, उसके पानी देने के स्टाइल से पता चल जाएगा कि गुसा है कि नहीं, पानी रखके चाहूं, यहाँ पर, अई क्या मतलब बनता है, आप गुसा है, ठी कि लोग कहते हैं, एक लड़की को कुई बात अगर कह देंगे ना, दूसरे को मत बोला, उसको भी बोलेगी, आप पूरा महला को पता चल जाएगा, सब को यहीं पता रहेगा कि किसी से बोलना नहीं है, लेकिन सब को पता चल जाएगा, पर कुछ गम भीरता लाइए, चीज को आप सेर नहीं कर सकते हैं, घर की चीज़े हो गई, बहुत से ऐसी चीज़े होती हैं, आजकल यह गल्फरेंड, बॉइफरेंड ना, एक ठो ट्रेंड चल गया, जब हाल है भाई साब, एक बात हम आप से कहना चाते हैं, मेरे पैसे से, अगर आप मोबाइल खरीद ल कहते हैं कि बाई, ऐसा लड़का को मद वैलू दो, जो बात की कमाई पे तुमको घुमा रहा है, अगर लड़कों भी कहते हैं, जागो, अगर बहुत सौख है ना, गल्फरेंड मनाने का तो अपने पैर पर खड़े हो जाओ, जिस दिन पैर पर खड़े होगे ना, उस दिन स कभी आपको रोने नहीं देगा, दिल टूड़िया, गोली मरो यार, प्यार 24 करेट का था आपका, उसी की ओकात नहीं थी जो खरीच सके, और हस्बेंड वाइब में, भाई, जाप हमारे जितने दोस्तों की साधी हुई है न, सब परिशान रहते हैं हस्बेंड वाइब में, इन दोनों में केवल एक खराबी, दोनों अपने आपको सुप्रीम कोट समझता है, आप मिल जूल के रहे हैं, अभी क्या है, कि आप जितने भी स्टुडेंट है, आप सब का जॉब लगेगा, अपने से सब, शाधी भी है, सब क्यों होगी भाई, आपका परिवार खुस रह है, लेकिन आप देखे, साधी सुधा इंसन हमेशा परिशान रहता है, ये दून हमेशा जगरते रहते हैं, समस्या क्या है, वाइफ चाहती है, हस्बेंट को समझाएं, अपनों बात, और हस्बेंट चाहता है, कि हम अपनी बात वाइफ को समझाएं, भाई, आप दोनों से क कहना चातेंगे आप कोशिस कर यह क्या कहना चाते हैं इनकी बातों को आप समझळे और आप से यह जो आपके पिता-जी या पीर आपके जड़रू जाता है, फिर उससे पहले कितनी तयारिया करनी रहती है, कहां कौन सा समाने, एक दिन बना के दिखिएगा, फिर समझ में आ जाएगा, फिर सब लोग खा लिए है, फिर उसको साफ करो, सब का अपने अपने चीज जगा काम होता है, कोई दुनिया की हर चीज आपस म कोई छोटा नहीं होता है लेकिन आजकल लोगों की मिंटरिटी क्या होगी दिवार की हर एक इंट यह सोच लिए कि पूरी विल्डिंग को हम ही रोके हुए है अब बते कोई एक इंट रोका है पूरी दिवार को पूरे सब चीज ने मिलके इस घर को रोक के रखा है उसी तरह आपकी फैमिली में सब की जरूरत होती आप सब की भावनाओ को समझीए अपनी जिंदीगी में हमने भी बहुत कुछ सीखा है लोग कहते हैं कि दुनिया गोल है यह प्यार से नहीं चलती है मतलब से चलती है दुनिया में कोई भी रिलेशन बनाने के लिए कोई रिस्ता जो उसे कामियाब होने के लिए और इंसानियत तो बहुत है teacher और student का रिस्ता जो हमेशा जो बना राता है वो तो इंसानियत के लिए बना राता है वरना अगर आपकी नौकरी हो गई तो आपका डर शतम जरूरत खतम तो आगे रिस्ता कोन रोक के रकता है इंसानियत, तो दुनिया में किसी रिलेशन को बनाने के लिए तीन चीज़ का होना ज़रूरी है, इंसानियत जिसमें सबसे बड़ी चीज़ होती है और इस दुनिया में बहुत सी भासाइं बोली जाती है इन सारी भासाओं में सबसे मीठी भासा होती है मतलब की भासा अगर आपसे कोई बहुत मीठा बोलने लगा ना समझ देए कि कहीं ना कहीं मतलब छुपा है मतलब की भासा बहुत होगी यह आप लेकिन यह जुबान जो है आजकल बहुत खतनाक हो गया कभी कभी देखते होगे, कुछ लोग आपके गलत बात का भी जवाब नहीं दे पाते हैं तो जवाब देने भाइस आप सबको आता है बीच में माबाप का संस्कार चलाता है और संस्कार बहुत चीज होती है संस्कार यदि आपकी अंदर है लेकिन जो दिमान व्यक्ति होता है वो इग्नोर कर देता है नजर अंदाज कर देता है और बच के निकल जाता है क्योंकि अगर कोई व्यक्ति आपको पहली बार धोखा दिया तो इसमें उस व्यक्ति का गलती है लेकिन वही व्यक्ति अगर दुबारा धोखा दिया तो इसमें गलती को कोई भूलेगा भी नहीं, इसे आप बुरा नहीं मानीए, ये दुनिया का दस्तूर है, इसे आप चेंज नहीं कर सकते, जैसे सुरज पूरब से निकलता है, वैसे ही ये चीज़े होंगी, लेकिन हम आप से करते, आप दुनिया में आज कई लोग होते हैं, दुसरे को बार बार ग्यान देने लगते हैं आप अपने आपको क्यों ग्यानी समझने लगते हैं दूसरे को सुधारने की कोशिज मत कीजिए बलकि खुद सुधरिये आपके सुधरने से हो सके कि पृतिवी से एक बुरा इंसान सुधर जाए आप समाज में जहां भी रहेंगे तो आपक क्यार में खालत हैं लेकिन अकेले में दॉट उसके समझने को तुम कर सकते हैं लेकिन क्यूंढ़ आपके इस नेगे-टिव मत बोलते रहें और किसी भी रिस्ते को अगर बिचार लोगारे को 依ो वह कुश्यों कमियों को डेली कोंचते रहिएnınू है सी ह Efendimiz के दूनिया का कोई रिस्ता चोपठ मैं सबसे हो जाती लेकिन दूबारा गलती नहीं होना चाहिए महा-भारत दिखेगा महा-भारत में जो क्रिश्न भगवान थे वो कोरों के बिच गए, संदेशा लेके आखरी संदेशा वहाँ पे भी उनकी भासा देखेगा महापारत अगर सीरीज देखिये तो भासा देखेगा, दुस्मन से भी इस तरह से बात कर रहे थे, जैसे लगता है था गूरु जी से बात कर रहे हैं, ये भासा की मरियादा लेकिन आज यह वही स्याम की धरती है यह वही पुरसोत्तम राम की धरती है जहां लोग तहजीब भूल गए कि यह बात करना कैसा चाहिए यह वही पुरसोत्तम राम थे जिनके अपने भाई लश्मन जी को जब सिख्छा लेनी थी तो रावर के पैताने बैठे थ जब आले भाई आप सब की जिंदगी में कुछ कठिनाईयां आएंगी ठोकरे लगेंगे लेकिन ठोकर खाकर के समलना भी जरूरी है ठोकरे खाकर भी न समलना तो यह मुसाफिर का निसीव राह के पत्थर तो अपना फर्ज अदा कर चुके और कभी भी मुस्किलों से घवर कर दिया लोग करते है ठंडा मतलब तो कोको कोला भाई साब ठंडा मतलब वह होता है जिसका टेंपरेचर कम हो लेकिन इतना भी का कि इसके आगे लोग भूल गए कि ठंडा मतलब कोको कोला नहीं होता है ठंडा मतलब वह चीज इसका टेंपरेचर कम है इसलिए परशानियों से कभी मत घबराईएगा आगे बढ़ने के लिए तकलीफ का होना जरूरी है क्योंकि छाओं आते ही इंसान के कदम रुख जाते हैं और धूप में कभी कदम नहीं रुखते हैं जरूरी नहीं कि हर चीज आपको किताबे और युनिवरस्टी में ही पढ़ाया जाएगा बहुत के भी लाइफ में बहुत बहुत तकलीफ है आई थी जिन्दगी में इतने तकलीफ देखे कि अब अगर तकलीफ नहीं होता है तो तकलीफ होता है जिन्दगी ने उस मकाम पर लाकर छोड़ा है जहां पसंद तो बहुत कुछ है लेकिन चाहिए कुछ भी नहीं लोग कहते है कि खाली हाथ आये थे, खाली हाथ जाओगे, गलत बोलते हैं, लोग भले खाली हाथ आते हैं, लेकिन जब जाते हैं तो आपने साथ कुछ संसकार, कुछ यादे छोड़ जाते हैं, एपी जे अबदुल का लाम खाली हाथ तो आये थे, क्या खाली हाथ गये हैं? हमारे जितने देश के लोग हैं, उन देशवासियों के लिए एक प्रेणा के सुरोध बन गए है। लेकिन अगर आप खाली हाथ आते हैं और खाली हाथ चले जाते हैं तो आपका पूरुस योनी में जनम लेने का कोई अर्थ ही नहीं बना। पदर के पन्ने कभी कोरे नहीं होते हैं। देखे सिक्षक और सड़क ऐसी चीज है जो खुद तो अपने जगह पे रहती है और दूसरों को मंजिल तक पहुचा देती है। इस सिक्षक दिवस बड़ा अजीब सा सिक्षक दिवस रहा। आज सिक्षक दिवस में सुबा 11 बाई से लेकर साम 5 बज़े तक जो हम लोग का प्रोटेस्ट था या फिर ट्वीटर पर जो भी रहा उसका कई ज्यादे फाइदे भी हुए थे। लेकिन ये जब कब तक चलेगा ये संस्थाएं अपने से क्यों नहीं सुधरेगी। आखिर इस देश के साथ ऐसा क्यों हो रहा है क कि हर एक सिख्चक कोई ऐसा सिख्चक नहीं है जो नहीं आया हो लगबग लगबग हर एक सिख्चक हर एक स्टूडेंट इस प्रोटेस्ट में भाग लिए यह डिजिटल जो प्रोटेस्ट था ये भी सफल रहा इसके बदौला दूआ SSC ने कहा कि हम अपना रिजल्ट सो करे लेकिन यह अब तक कहा सोई थे अगर युवा इस देश का नहीं जागा रहता तब तो आप सोई रहते युवा आप जागो जितने स्टूडेंट है आप जागो आपको हम बताया भी ते हमेशा बोलते हैं अधिकार कभी मांगने से नहीं मिला इसे चीनना पड़ेगा और धन् देते हैं हम लोग यह जो वाट्स अप फेस्बूक ट्वीटर यह सब जो आएं ताकि सरकार जो थी यहां तक बात आप इजली पहुंच जाती है नहीं तो वहीं हो जाता मद्द परदेश में बचारे भोबाल में लड़कों पर लाठी चार्ज कर दिया गया यहां पर पुल इस्पेसली 2016-17 के बाद देखेंगे तो हरे एक संस्था चौपट हो गए SSC जो थी 2016 तक तो बहुत बहुत बेहतरीन काम की 17 तक भी बहुत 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 काम की उसके बाद चौपट हो यहां पार चाहे हो रेलेवे हो आईबी-पी आस ओ कोई संस्था हो यू मदपरदेश के लड़के ये आप सोचिए आपके साथ एक तरका एक अपराद किया जा रहा है आपको दूसरे लड़कों से अलग किया जा रहा है इस समय भोपाल में जब लाठी चार्ज हुई स्टुडेंट के उपर पूरे हिंदुस्तान के टीचर और स्टुडेंट आपके साथ खड़े थे लेकिन आपकी गवर्मेंट क्या चाहती है कि ये कैसा नियम बनाए कि बाहर का लड़का मदपरदेश में आके फॉर्म नहीं भरेगा कि जब हम इन्हें पीटेंगे कूचेंग बिहार, जहारखन, बस्चिन बंगार इतने दूर में आपको कई पार्टिया मिल जाएंगी केंदर में भी देख लिए कहीं बेव किसी को स्टुडेंट से कोई मतलब नहीं रहता है साथ मिनट में 100 कोश्चन बनाने वाले विद्यार्थियों के भविस को ये अनपण नेता कुचल के चले जाते हैं अगला चुनाओ उसी हिसाब से जीत जाएंगे कि भई आप हम इसका इक्जाम लेने वाले है बहुत से लोगों को तो पता कई एक लड़का कर रहा था कि सर आपका हम वीडियो देखें तब पता चला क्या भी रेलेवे का इक्जाम नहीं हुआ है हमको लगा कि हो गया है सोची यह हाल हो गया कि उसको लगा कि गलती से उसका छूट गया रहे लेवे तब तक एक्जाम ले ही ली होगी अब जागी है नीन से स्टुडेंट्स को करते हैं आप यह जो लडाई चालू कर दिये हैं इससे आप पीछे मठतिएगा लोग आपको कुछ भी कहेंगे आप टस से मस होईएगा आप सीधा कहिए हमें पढ़े हैं तो हमें जॉब चाहिए अगर हमको किराने की दुकान खोलनी रहती या हमें अप किराने की दुकान फर्स क्लास चलती है तो यह बात पहले ना बोलना चाहिए था अब अगर पढ़े लिखे नेता रहते तो उन्हें पता होता है कि एक बेरोजगारी कई टाइप की होती है जिसमें एक होती है सिक्षित बेरोजगारी जब किसी सिक्षित व्यक्ति को उसके लेबल का जॉब नहीं दीजेगा, तो वो अच्छे से काम नहीं कर पाता है, अब हम लोग हैं, graduate लड़कों को पढ़ाने के लिए, हमको दे दीजे, class 7 के लड़का को पढ़ाने के लिए, मन लगेगा कभी, अपने आप में ही अजीब लगेगा, कि भजी हमको उठा के यहां ल लगेगा के सिक्षागों को हाथ जोड़के भी हम धन्यबाद देते कि आपने इस्टूडेंट, यह सारे टीचर स्टूडेंट मिल के इस मुहीम को, लगबागा यह मुहीम अपने सफलता की और बढ़ रही है, लेकिन पाउ मत रोकिएगा, वहना आपको कुजल दिया जाए और कुछ तो मिलियन वाले सब्सक्राइबर वाले टीचर हैं, जिन्होंने आप तक कुछ नहीं बोला है, तो खैर कोई बात नहीं, जब एक्जाम आईगी ना तो यह टीचर आएंगे आपके पास कहने कि इनका बैच परचेज करिए, इनने सब्सक्राइब कीज़े, फिर आ आप मत भूलिएगा कि कोन आपके साथ खड़ा था, कोन आपके साथ छोड़ कर गया था, पांस सितंबर को एप लांच करना था, इसलिए एप को रोक लिया गया, आज कई लड़कों ने एप को इन्रोल भी कर ली है, उनका डाटा है हमारे पास, आप तेंसन नहीं लेंगे, एक्चुली अच्छा नहीं लगा कि आज सारे टीचर स्टूडेंट प्रोटेस्ट कर रहा है, भपाल में स्टूडेंट की उपर लाथी चार्ज किया जा रहा है, और आज किसी आप का इन्रोग्रेशन किया जा है, तो यह अच्छा नहीं था, इसलिए उसको रोक लिया गया जिन लड़कों का इन्रोल्मेंट हो गया, उन्हें नहीं दिख रहा होगा, आप पर किसरने के मतलब सबजेक्ट वगरा नहीं दिख रहा होगा, आप टेंसर नहीं लिजेगा, वो इसलिए रोक दिये कि आज का दिन भले सिक्छक दिवस हर साल अच्छे से मनाते थे, इस बा आप वहां से पढ़ाई को continue करेंगे, और जैसे अप आएगा तो आप लोग दोनों से मर्ज हो जाएंगे उस चीज को, अभी सरकार से एक दो दिन में और सारी बाते मनवा लेते हैं, फिर हम लोग उसके बाद जब बाते मान ली जाएंगे, तो हम लोग regular way में पढ़ते रहे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जाएंगे